हाई गाईज वेलकम तो मैं चैनल इजी नेटिंग क्लासे तो देखें फ्रेंट साज में लेकर आई हूं आपके लिए यह वाला पैटन देखें बहुत ही प्यारा पैटन है यह कुछ इस तरह से जाली-जाली सी दिखती है इसमें लेडी सिस्काफ में कार्डिकन में यह बहु सुन्दर दिख रहा है यह देखें आगे से यह और लेडी स्कैप में भी यह बहुत अच्छा लगता है और टू के मल्टिपल में इसमें फंदे डालने हैं हमें जैसे इवन नमबर में 2,4,6,8 इस तरह से फंदे डालने हैं बहुत ही सुन्दर पैटन है तो आये देख लेत समझ में आये कि किस तरह से बनाना है दीखें जैसे कि आपको इस तरह से बॉर्डर डालना हैं जैसे कि अपने अपने कोर्डिंग डाल सकते हैं यह दो पिविए बोडर के डाने मीं संवर्ड़ के इस तरह करना है यह चिक दरकारा अपे अलोच करना है तो तिक यह स्लिप करना है या तो निट भी कर सकते हैं तो देखिए पहला फंदा मैंने स्लिप किया एंड धागा आगे ठीक है फिर ये दो फंदें है ये और ये दो फंदों का एक करना है इस तरह से इस तरह से करना है इस तरह से नहीं करना है इन दो फंदों को एक करना है फर्स्ट रोग ये हमारी देखिए इस तरह से फिर धागा आगे थोड़ा से इसको खीच लेते हैं लूज करने के लिए अब यहां से ये देखिए दो का एक फिर धागा आगे देखिए दो का एक बस पहला फंदा हमें स्किप करना है बाकी हमें सारे फंदें दो की एक ही करने हैं फिर से धागा आगे इसी को हमें रिपीट कर देना है पूरी सलाई में धागा आगे दो का एक फिर धागा आगे दो का एक बहुत एजी पैटर्न है सिर्फ दो सलाईयों को पैटर्न है बहुत बिगनर्स भी से बना सकते हैं ये देखिए धागा आगे करेंगे हम पहले ये देखिए इस तरह से क्योंकि दो का एक हम कर रहे हैं तो यहां पर एक फंदा हम घटा रहे हैं अभी देखिए यहां पर हमें एक फंदा इस तरह से ये जाली वाला बढ़ाना भी होगा ये देखिए एक फंदा भारा बढ़ रहा है ये देखिए फंदे हमें उतने के उतने ही लखने हैं धागा ख़पांगे करना है in karena हम दो हो एक करना है कि दधागा आगे करना है दो का एक करना है फिर धागा आगे फिर हमें दो का एक करना है और लास्ट का ये फंदा हमें सिंपल सिधा बनना है ये देखिए ये जो घुमाओ आया है ये वाला ये वाला ये हमारा बन गया अब नेक्स ट्रो पर आते हैं फर्स्ट ट्रो अमारी कंप्लीट हो गई अब हम नेक्स ट्रो पर आएंगे देखिए यहां पर क्या करना है कि देख लीजे थोड़ा सा ध्यान से पहला फंदा हमें इसकिप करना है पर्ल वाईस दूसरा फंदा हमें पर्ल वाला लेना है उल्टा लेना है यह जाली से पहले वाला फंदा बस हमें एक जहां से यह जाली स्टार्ट होई है उससे पहला वाला फंदा हमें उल्टा बुनना है अब देखिए धागे सलाई पे हमें इस तरह से एक लगाना है यानि कि हमें यहां पर एक फंदा बढ़ा लिना थीक है देख लिए धागा मारा अगे ही रहेगा कि सलाइ से इस तरह से एक रौ लेंगे हमारा एक फंदा यहां बढ़ा और पर्लवाइज यह जाली वाला फंदा और यह हमारा बनाओं फंदा हम दौनों फंदों को एक कर देंगे यह देखें तो हमारे पास सेम फंदे हैं यहां हमारा एक बढ़ गया और यहां हमारा एक कम हो गया नेक्सथ हम बरी करेंगे तो सअलाह पराउण लिए द्सक्राउक क्शिप करेंगी जैसे विंब्षा रिपीट करते जाना है हमण तो फिर लाइप राउंड लेंगे तो फिर दो का एक करेंगे दिखिए इस तरह से फिर चली पराउण लेंगे फिर दो का एक करेंगे फिर से सलाई पर राउंड लेंगे यह वाला फंदा थोड़ा टाइट निकलता इसको थोड़ा सा उपर उठाले फिर निकाले यह इस तरह से फिर दो का एक करेंगे सलाई पे राउंड लेंगे बस इतना सा डिजाइन है बहुत सिम्पल इरही दो का एक धागा आगे थोड़ा सा इसको लूज कर लें बनाती समय तैट है यह फंदा थोड़ा यह देखें फिर राउंड लेंगे सलाई पे थोड़ा सा इसको लूज कर लेंगे फिर गुनेंगे फिर दो का एक सलाई पे राउंड और फिर हम यहां लास्ट में दो का एक कि यह देखे हमारी सेकेंड रू कंप्लीट हो गई रॉंग साइट से अब देखिए इसको फ्रेंट साइट से आ जाते हैं अब भी देख लीजे मैं आपे आपको दिखा देती हूं यह दिखे बीच में यह जाल बनकर आ गया यहाँ पर यह वाला यह जो जाल बनकर आ रहा है यह रॉंग साइट से आता है तो देखिए आप भी बना यह से और मुझे कॉमेंट करके बताई एक कि आपको यह कैसा लगा और अपने इस किस प्रोजेक्ट में डदा दाला तो नब अच्छा लगता है यह लेडी इस का fish का श्रेशली बहुत अच्छा लगता है वह जो देखिए हम और इसको अशा माइं तो बाइप अडिक ढूरा गोस्थ और मेरे लोग्त सक लाकर भीट कर दें जिससे के मेरे आने वाले वीडियो के नौटिफिक के साथ आपको समय से मिलते रहें तो चलिए मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो के साथ थैंक यू